नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं khabarhp और आइए वक्त हो गया himachalpradesh के ताजा और बड़ी खबरों को जानने का। बताएंगे सभी खबरें एक एक करके एवं विस्तार से। उससे पहले आप himachalpradesh के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की पहली बड़ी खबरें।
एपीएल और बीपीएल परिवारों को सितंबर से मिलेगा सस्ता खाद्य तेल। जय himachalpradesh के डिपो में एपीएल परिवारों को सरकार की ओर से खाद्य तेल पर दस रुपये प्रति लीटर और बीपीएल परिवारों को बीस रुपये बढ़ा हुआ उपदान सितंबर से मिलना शुरू हो जाएगा। आपको बता दें कि इससे पहले यह उपदान पाँच और दस रुपये था। स्वतंत्रता दिवस पर सीएम जयराम ठाकुर ने इसे दोगुना करने की घोषणा की थी। बढ़ती हुई महंगाई में गरीबी रेखा के नीचे के परिवारों के लिए यह उपदान राहत का कार्य करेगा। इसके साथ ही आपको बता दें कि खाद्य आपूर्ति मंत्री राजेंद्र गर्ग ने कहा है कि डिपो में गुणवत्तापूर्ण राशन लोगों को मुहैया करवाना प्राथमिकता है। प्रधानमंत्री आवास योजना himachal में अगले दो महीने में बनकर तैयार होंगे दो हज़ार मकान। जय himachalpradesh में प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के तहत छप्पन सौ मकानों का निर्माण किया गया है। इस योजना के तहत प्रदेश के लिए दस हज़ार से ज़्यादा मकान स्वीकृत किए गए हैं। आपको बता दें कि अगले दो माह के भीतर दो हज़ार से अधिक मकान निर्मित होंगे। इन मकानों का निर्माण कार्य अंतिम चरण में है। भारत सरकार को आठ सौ छिहत्तर मकानों के निर्माण का प्रस्ताव भी भेजा गया है। यह जानकारी शहरी विकास मंत्री सुरेश भारद्वाज ने दी है। इसके साथ ही ने उन्होंने कहा है कि शहरी गरीब परिवारों को यह बड़ी राहत है। उन्होंने कहा है कि प्रदेश सरकार ने अब तक केंद्र से एक सौ तैंतीस करोड़ रुपये प्राप्त किए हैं, जिसमें से लगभग एक सौ पच्चीस करोड़ रुपये उपयोग में लाए गए हैं। बाईस अगस्त को होगी himachal कैबिनेट की बैठक, इन फैसलों पर लग सकती है मुहर। जय himachalpradesh कैबिनेट की बैठक बाईस अगस्त को राज्य सचिवालय में होगी। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में प्रस्तावित इस बैठक में खेर कटान की नीति और प्री प्राइमरी शिक्षक भर्ती जैसे एजेंडे जा सकते हैं और इन पर निर्णय ले सकते हैं। इसके अलावा मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर भी कई लंबित बजट घोषणाओं को अपनी मंजूरी दे सकते हैं। हिमाचल हाईकोर्ट ने बदले पांच जिला एवं सत्र न्यायाधीश। जय प्रदेश हाईकोर्ट ने हिमाचल न्यायिक सेवा में तैनात जिला एवं सत्र न्यायाधीश के तबादला आदेश जारी किए हैं। अठारह अगस्त को जारी अधिसूचना के अनुसार पांच जिला एवं सत्र न्यायाधीशों का तबादला किया गया है। आपको बता दें कि ऊना में जिला एवं सत्र न्यायाधीश के पद पर तैनात भूपेश शर्मा को जिला एवं सत्र न्यायाधीश शिमला बदला गया है। जिला उपभोक्ताओं विवाद निवारक आयोग ऊना में कार्यरत भुवनेश अवस्थी को जिला एवं सत्र न्यायाधीश के पद पर ऊना में ही तैनात किया गया है। मकान पर पेड़ गिरने से युवक की मौत, भूस्खलन से मार्ग बाधित, बंजार के ग्यारह स्कूल बीस अगस्त तक बंद। जी बारिश से himachalpradesh के जिला हमीरपुर के उपमंडल भोरंज के ठारा गांव में गुरुवार सुबह नौ बजे स्लेट पोस्ट मकान पर चीड़ का पेड़ गिरने से मकान की दीवार ढह गई। इससे घर के अंदर मौजूद नेपाल मूल के युवक साजन पुत्र फूलाराम की मलबे में दबने से मौत हो गई है। स्थानीय लोगों एवं पुलिसकर्मियों ने मलबा हटाकर शव निकाला। उधर भूस्खलन से मार्ग बंद होने पर बंजार के ग्यारह स्कूलों में बीस अगस्त तक अवकाश घोषित कर दिया गया है।
मुख्यमंत्री स्पष्ट करें कि इसके इशारे पर रद्द हुआ। जय Himachal Pradesh लोक सेवा आयोग में अध्यक्ष और तीन सदस्यों का शपथ ग्रहण समारोह टलने पर कांग्रेस ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। पार्टी के चुनाव प्रचार समिति के अध्यक्ष सुखविंदर सिंह सुक्खू ने मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को निशाने पर लेते हुए पूछा है कि शपथ ग्रहण समारोह किसके इशारे पर रद्द हुआ है, यह स्पष्ट होना चाहिए। उन्होंने कहा है कि राजभवन से फाइल मंजूर होने के बाद फिर नामंजूर कैसे हुई, इसको लेकर मुख्यमंत्री को जवाब देना चाहिए। शिमला जिले के आठ विधानसभा क्षेत्रों में पाँच दशमलव उनहत्तर लाख मतदाता, एक हजार चौवालीस मतदान केंद्र स्थापित। जी शिमला जिले में फोटोयुक्त मतदाता सूचियों का प्रारूप सभी मतदान केंद्रों पर निरीक्षण के लिए उपलब्ध है। मतदाता सूचियों में दावे एवं आपेक्ष दाखिल करने की अवधि 11 सितंबर निर्धारित की गई है। जिले में पाँच लाख उनहत्तर हजार आठ सौ बारह मतदाता हैं। इसमें पुरुष दो लाख इक्यानवे हजार सात सौ अठहत्तर और महिलाएँ दो लाख अठहत्तर हजार चौंतीस मतदाता हैं। अतिरिक्त जिला दंडाधिकारी राहुल चौहान ने यह जानकारी राजनीतिक दलों के सदस्यों के साथ हुई बैठक में दी। बताया कि जिले में एक हजार चौवालीस मतदान केंद्र स्थापित किए हैं। इसमें चौपाल बीस क्षेत्र में एक सौ छियालीस मतदान केंद्र हैं तथा मतदाताओं की संख्या अठहत्तर हजार पाँच सौ छियालीस है। इसमें चालीस हजार पाँच सौ छियानवे पुरुष मतदाता तथा सैंतीस हजार नौ सौ पचास महिलाएँ मतदाताओं की संख्या है। हिमाचल में नियमों का पालन नहीं कर रहे चौंतीस निजी नर्सिंग संस्थान, कार्रवाई की सिफारिश। जय Himachal Pradesh में चौंतीस निजी नर्सिंग संस्थान नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं। इन संस्थानों ने न तो पंजीकरण कराया है और न ही शिक्षक विद्यार्थी अनुपात सही है। राज्य निजी शिक्षण संस्थान विनियामक आयोग ने प्रदेश सरकार को रिपोर्ट भेजकर इन संस्थानों के खिलाफ कार्रवाई की वकालत की है। आपको बता दें कि आयोग ने निजी नर्सिंग संस्थानों को आगामी तीन माह के भीतर खामियों को दूर करने के लिए नोटिस भी जारी किए हैं। इसके साथ ही आयोग के अध्यक्ष मेजर जनरल सेवानिवृत्त अतुल कौशिक ने बताया कि आयोग की ओर से गठित टीम ने कई माह तक विस्तृत जांच के बाद रिपोर्ट तैयार की है। इसमें कई तरह की खामियां पाई गई है। पंचायत सचिव भर्ती पहले चरण में अधिकांश अभ्यर्थी फेल, अब 1100 और नाम भेजे। जय Himachal Pradesh में पंचायत सचिवों के पद भरने के लिए 1100 और अभ्यर्थियों के नाम हिमाचल प्रदेश तकनीकी शिक्षा बोर्ड के पास भेजे गए हैं। पहले भेजे नामों में से अधिकांश अभ्यर्थी टाइपिंग टेस्ट पास नहीं कर पाए और अब पंचायती राज विभाग ने दूसरी सूची हिमाचल तकनीकी शिक्षा बोर्ड को भेज दी है। आपको बता दें कि बोर्ड अब कांगड़ा, शिमला और मंडी में तेईस, चौबीस और पच्चीस अगस्त को दूसरे चरण में टाइपिंग टेस्ट लेगा। हिमाचल सरकार ने तीन मेडिकल कॉलेजों के 25 डॉक्टरों को भेजा चंबा। जय Himachal Pradesh के तीन बड़े मेडिकल कॉलेजों में तैनात 25 चिकित्सकों को चंबा मेडिकल कॉलेज भेजने के आदेश जारी किए हैं। इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। यह चिकित्सक अस्थायी तौर पर चंबा भेजे गए हैं, बाद में इन्हें वापस बुला लिया जाएगा। तब संबंधित मेडिकल कॉलेजों में उपचार के लिए आने वाले मरीजों को परेशानी झेलनी पड़ेगी। आपको बता दें कि आईजीएमसी से doctor Akshay Rana, doctor Jitendra Mokta, doctor Surinder Singh, doctor Dimple Kumar Bhaglani, doctor Sanjeev Gupta, doctor Sachin Sood, doctor R A S Minhas, doctor Vinod Kashyap, doctor Kalpana Sharma, doctor Rama Thakur, doctor Rohini Rao, doctor Dara Singh, doctor Amit Agarwal, doctor Vikram और दिनेश सूद समेत पंद्रह डॉक्टरों को चंबा भेजा है।
कांग्रेस में शामिल हुई पूर्व राज्य खेल निदेशक सुमन रावत। जय राज्य युवा सेवाएँ व खेल विभाग में निदेशक पद से सेवानिवृत्त सुमन रावत मेहता ने गुरुवार को कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण की। आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष सांसद प्रतिभा सिंह के नेतृत्व में आस्था व्यक्त करते हुए सुमन रावत ने यह फैसला लिया। स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर राजीव सैजल बोले, हिमाचल में जल्द होगी 500 एलोपैथिक व 200 आयुर्वेदिक डॉक्टरों की नियुक्ति। जी मेले तीज त्यौहार हमारी समृद्ध संस्कृति के परिचायक हैं। मेले में लोगों को सुख दुख बांटने के अतिरिक्त प्रदेश की संस्कृति को जानने का अवसर भी मिलता है। यह बात स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण तथा आयुष मंत्री डॉक्टर राजीव सैजल ने श्री रेणुका जी विधानसभा क्षेत्र के गांव बेचड़ का बाग में जन्माष्टमी के अवसर पर आयोजित जनसमूह को संबोधित करते हुए कही। इसके साथ ही आपको बता दें कि डॉक्टर सैजल ने कहा कि प्रदेश में शीघ्र ही 500 एलोपैथिक तथा 200 आयुर्वेदिक चिकित्सकों की नियुक्ति की जाएगी, जिससे प्रदेश के 45 अस्पतालों में डॉक्टरों के रिक्त पद भरे जाएंगे। अभिनेता अनुपम खेर अचानक पहुंचे शिमला, मां दुलारी को दिया सरप्राइज, वीडियो वायरल। जय बॉलीवुड अभिनेता अनुपम खेर गुरुवार को बिना पूर्व सूचना दिए मां दुलारी से मिलने शिमला पहुंचे। बेटे को अचानक सामने देखकर मां भी भावुक हो गई। अनुपम खेर ने कहा कि तीन महीने बाद मां से मिलने मुंबई से शिमला आया हूं। मां को यहां पर आने की सूचना नहीं दी थी। मेरी सरप्राइज देने की कोशिश मां को ज़्यादा अच्छा नहीं लगी, वह भावुक हो गई, मुझे बेवकूफ़ कहा। अभिनेता ने इसका एक वीडियो अपने सोशल मीडिया पेज पर शेयर किया है। इस दौरान अनुपम खेर के छोटे भाई राजू खेर भी घर पर मौजूद रहे। हिमाचल में लंपी त्वचा रोग की चपेट में 3022 पशु, 119 की मौत। जय हिमाचल प्रदेश में लंपी त्वचा रोग की चपेट में अब तक 3022 पशु आ चुके हैं और 119 पशुओं की मौत हो चुकी है। इस वायरस की सबसे ज़्यादा मार गायों पर पड़ रही है और दो फीसदी भैंसों पर दिख रहा है। आपको बता दें कि सिरमौर में इस रोग से सबसे ज़्यादा सैंतालीस पशुओं की मौत हुई है। इसके साथ ही नौ सौ सत्ताईस पशु रोग की चपेट में है। राज्य सरकार के पास बुधवार तक आई रिपोर्ट के अनुसार लंपी त्वचा रोग के कारण ऊना 24, शिमला 28, सोलन 18, बिलासपुर में दो पशुओं की मौत हो चुकी है। इसके साथ ही लाहौल स्पीति, कुल्लू, किन्नौर, चंबा में लंपी त्वचा रोग का असर फिलहाल नहीं दिखा है। चलिए वहीं चलते हैं आज की आखिरी खबर। हिमाचल में एक कोरोना संक्रमित की मौत, तीन सौ अठासी नए पॉजिटिव मरीज। जय हिमाचल प्रदेश में गुरुवार को शिमला में पचासी वर्षीय कोरोना संक्रमित बुजुर्ग की मौत हो गई है, जबकि तीन सौ अठासी लोगों के कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। प्रदेश में कोरोना सक्रिय मरीजों की संख्या तेईस सौ उन्नीस रह गई है। आपको बता दें कि अड़सठ कोरोना संक्रमित अभी भी अस्पतालों में भर्ती है। गुरुवार को प्रदेश में तैंतालीस सौ पैंतीस लोगों के सैंपल कोरोना की जांच के लिए भेजे गए हैं। दोस्तों, वीडियो थोड़ा भी पसंद हुआ तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप न्यूज़ को किस जिले और पंचायत से देख रहे हैं।